इस वीडियो में हम लोग class 4 science का चैप्टर 14 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है balmela aur khel। देख सकते हैं चैप्टर 14 है, तो ये paryavaran aur ham किताब का चैप्टर 14 है। इसमें हम लोग A to Z question answer solve करेंगे। और अगर आपको कोई भी चैप्टर पढ़ना है क्लास 4 इंग्लिश का, हिंदी का और ये सोशल साइंस का, यानी पर्यावरण और हम का, तो आप कमेंट बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर आप सीधे प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। चलिए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये पढ़ेंगे, उसके बाद question answer पढ़ेंगे, ताकि question answer समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। लिखा हुआ है आज मध्य विद्यालय शेखपुरा में, ठीक है, यहाँ क्या बोला जा रहा है, अभ्यास मध्य विद्यालय शेखपुरा में आज बाल मेले का आयोजन है। सभी छात्र छात्राएं बहुत खुश हैं। ठीक है, बाल मेले में विभिन्न प्रकार की शैक्षिक एवं खेलकूद प्रतियोगिताएं होने वाली है। शैक्षिक यानी शिक्षा से संबंधित प्रतियोगिताएं होने वाली है, जैसे कहानी लेखन प्रतियोगिता या एस्से लेखन प्रतियोगिता, एस्से लिखते हैं ना लेख, वो हो गया, या क्यूज हो गया, साइंस क्यूज हो गया, इस तरह से। तो ये हो गया शैक्षिक प्रतियोगिताएं हो गया। खेलकूद प्रतियोगिताएं देख सकते हैं, ये खेलकूद प्रतियोगिताएं यहाँ दिखाए गए हैं। ठीक है, उसके बाद है मैदान की साफ सफाई पूर्व में हो चुकी है, यानी पहले ही हो चुकी है। इस तरह का प्रतियोगिता आयोजन करना है तो साफ सफाई तो जरूरी है ही। ठीक है, बाल संसद के सदस्यगण अपने शिक्षकों के साथ बाल मेला के आयोजन में व्यस्त हैं, पूरा बिजी हैं, तो अच्छे से होना चाहिए सारा काम। प्रतियोगिताओं में भाग लेने वाले विद्यार्थी अपना अपना अभ्यास कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं ताकि जीत सके। कोई दौड़ लगा रहा है तो कोई कूद रहा है, कोई चित्र बनाने का प्रयास कर रहा है तो कोई भाषण देने की तैयारी, तो भाषण भी होगा, स्पीच भी होगा, और साथ ही साथ क्या है ये पेंटिंग का प्रतियोगिता भी है। और कोई कूद, ये ऊंची कूद वाला भी है, ये रस्सी देख रहे फांगना है, और कोई दौड़ लगा रहा है, रेस, रेस भी होगा। देख सकते हैं ये लटका हुआ, हाथ बांधा हुआ है और मुंह से क्या खाना है उछल उछल के, ये ऊंची कूद है। यहाँ पर क्या लड़का जीता है तो क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड आया होगा तो इसको प्राइज मिल रहा है, ठीक है ना, कप। तो देखिए पहला सवाल पूछा जा रहा है, क्या आपके विद्यालय में भी बाल मेला का आयोजन होता है? तो, तो ये सब आप बताइएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। उत्तर लिखेंगे, हाँ मेरे विद्यालय में हर साल बाल मेले का आयोजन होता है। हर साल तो होता ही है सरकारी स्कूल में। आप बाल मेले में किस किस प्रतियोगिता में भाग लेते हैं? तो आप जिस जिस प्रतियोगिता में भाग लेते हैं ना वो लिखिएगा। हम जब जो जो प्रतियोगिता में भाग लेते हैं तो वो लिख रहे हैं, मैं बाल मेले में शतरंज, कहानी लेखन और पेंटिंग प्रतियोगिता में भाग लेता हूँ। पेंटिंग प्रतियोगिता आप किस किस में भाग लेते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
नेक्स्ट है, खेलने से पूर्व मैदान की साफ सफाई क्यों आवश्यक है? जाहिर सी बात है ताकि अच्छे से हो सके। खेलने से पूर्व मैदान की साफ सफाई इसलिए आवश्यक है ताकि बच्चों को खेलने में कोई दिक्कत ना हो। मान लेते हैं कि कहीं गिट्टी गिरा हुआ, कहीं बालू गिरा हुआ और कोई दौड़ रहा है, रेस है तो गड़ जाएगा ना, तो कोई दिक्कत नहीं हो खेलने में। और आगंतुकों के दिमाग पर अच्छा प्रभाव पड़े, जो आते हैं ना मैच देखने के लिए या फिर जो डिसाइड करेंगे, कोई बाहर से भी तो आता है देखने के लिए, तो वो जो आगंतुक है उनके दिमाग पर अच्छा प्रभाव पड़े। साफ सफाई तो हर किसी को पसंद होता है। बाल मेले में आयोजित खेल प्रतियोगिता की एक सूची बनाई है। तो देखिए क्या क्या खेल प्रतियोगिता होता है। बाल मेले में आयोजित खेल प्रतियोगिता की एक सूची है। तो क्या क्या सूची है? लंबी दौड़ हो गया, ठीक है, उसके बाद ऊंची दौड़ हो गया, कबड्डी हो गया, कुश्ती हो गया, ऊंचाई पर लटक रहे संतरे को कूदकर मुंह में लपकना। अभी आपको दिखाए थे ऊंचाई पर लटक रहा था तो सं, संतरा या कोई और फल है तो कूद कर मुंह में क्या लपकना है, खाना है उसको, तो इत्यादि। तो ये सब खेल प्रतियोगिता होता है। और भी ढेर सारा होता है, तो इत्यादि लिख दिए हैं तो बस हो गया खत्म। आप घर या विद्यालय में खेले जाने वाले खेलों के नाम तालिका में लिखिए। तो देखिए घर में खेले जाने वाले खेल यहाँ लिखे हैं, विद्यालय में खेले जाने वाले खेल यहाँ लिखे हैं, दोनों जगह खेले जाने वाले खेल यहाँ लिखे हैं। तो देखिए घर में खेल क्या कह सकते हैं, लूडो खेल सकते हैं, मतलब बैठ करके, जिसको आराम से खेल सकते हैं बैठ करके। तो देखिए लूडो हो गया, शतरंज हो गया, सांप सीढ़ी, कैरम बोर्ड, आँख मिचौनी, ये घर में खेल सकते हैं। तो घर पर खेले जाने वाले खेल हो गया। विद्यालय में खेले जाने वाले खेल करने का मतलब जिसको खेलने के लिए ना ज़्यादा जगह चाहिए वो भी लिख सकते हैं। और विद्यालय में क्या रूम भी रहता है खेलने के लिए, तो वो भी खेल सकते हैं। तो हो गया फुटबॉल हो गया, कबड्डी हो गया, कैरम बोर्ड हो गया, ठीक है, खो खो हो गया, ढेर सारे खेल हैं, इसमें बस थोड़ा बहुत ही लिखना है। और दोनों जगह खेले जाने वाले खेल दोनों जगह खेल सकते हैं, ठीक है। तो लूडो, शतरंज, सांप सीढ़ी, कैरम, ठीक है, कैरम और ये कैरम कैरम दो लिखा गया, तो कैरम हटा दीजिए, यहाँ वाले कैरम हटा दीजिए, ठीक है। तो ला आ, लूडो, शतरंज, सांप सीढ़ी, कैरम बोर्ड, तो ये हो गया। उसके बाद विद्यालय में है ना टेबल टेनिस भी खेलते हैं, टेबल टेनिस। तो विद्यालय में है ना कि एक खेल वाला रूम भी होता है और फील्ड में तो जो जो चाहते हैं वो खेल नहीं सकते हैं। सिक्स है, कोई ऐसा खेल जो आपको पसंद है उसके बारे में नीचे दी गई तालिका में लिखिए। तो जो आपको खेल पसंद है वो लिखना है। हाँ, तो देखिए खेल का नाम, तो और यहाँ सेकंड में लिखना है खेल के दौरान प्रयोग होने वाले सामग्री क्या क्या, कैसे खेला जाता है, ठीक है, किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करके खेला जाता है। सेकंड में खिलाड़ियों की संख्या अठारह में भरना है, खेलने में लगने वाला समय ये फोर्थ में भरना है, कहाँ खेला जाता है, तो कहाँ खेला जाता है ये अंतिम में भरना, ठीक है। तो देखिए खेल का नाम, कैरम ले लेते हैं, जो आपको, जो हमको पसंद है वो वो लिख रहे हैं। ये भी आपको पसंद होगा, कैरम बोर्ड, लूडो, क्रिकेट। तो देखिए कैरम बोर्ड पहले हम लिखना था कैसे खेलते हैं कैरम बोर्ड। तो कैरम बोर्ड चाहिए और गोटियाँ चाहिए और पाउडर भी लिख सकते हैं ताकि वो है ना स्मूथली एकदम क्या होता है जो होता है ना खेलने वाला गोटी सब वो फिसले। और खिलाड़ियों की संख्या तो कैरम बोर्ड में चार गो खेल सकते हैं और खेलने में लगने वाला समय तो अनिश्चित है, जब जितना देर तक चाहते हैं खेलने के लिए खेल सकते हैं, जब तक कि समाप्त नहीं हो जाता है ना तब तक खेलते ही रहते हैं, इसलिए अनिश्चित लिखे हैं। उसके बाद कहाँ खेला जाता है, तो कहीं भी खेल सकते हैं, तो घर में आराम से रूम में बैठ के। अब देखिए लूडो, तो लूडो तो खेलने के लिए क्या चाहिए, एक तो लूडो चाहिए, गोटी चाहिए और पासा चाहिए। चार खिलाड़ी मैक्सिमम खेल सकते हैं, महत्तम चार को खेल सकते हैं। और कब तक खेलते हैं, जब तक हारे नहीं, है ना, जीतते नहीं कोई और प्लस समाप्त नहीं हो जाए, तो अनिश्चित लिख दिए। कहाँ खेल सकते हैं, घर में, क्योंकि कमरे में ही बैठ कर ही खेलते हैं। क्रिकेट, तो क्रिकेट के लिए क्या चाहिए, हेलमेट चाहिए, पैड चाहिए, ग्लव्स चाहिए, गेंद चाहिए, बल्ला चाहिए, ठीक है, इस तरह से खेलते हैं, ठीक है। हेलमेट और पैड भी ज़रूरी है। और कितने खिलाड़ी खेल सकते हैं, तो दो टीम रहता है, एक टीम में ग्यारह गो रहता है, दूसरे टीम में ग्यारह गो, तो टोटल कितना बाईस हो गया। और कब तक खेल सकते हैं, तो बहुत सारा क्या है ना, इसमें निश्चित लिख दिए हैं। क्यों निश्चित लिखे हैं, क्योंकि एक होता है टी ट्वेंटी होता है बीस ओवर का, एक होता है पचास ओवर का होता है, एक वो टेस्ट होता है, टेस्ट समझे, वो तीन चार पाँच दिन का होता है टेस्ट, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर निश्चित लिख दिए कि टी एक बीस ओवर का होता है, बोले ना टी एक, एक होता है पचास ओवर का, समझे, एक होता है टेस्ट होता है जो तीन चार तीन चार कभी तीन दिन कभी चार कभी पाँच दिन चलता है। क्रिकेट कहाँ खेलते हैं, मैदान में खेलते हैं, मैदान में, फील्ड में। देखिए सेवन में बोला जा रहा है आप अपनी पसंद के किसी एक खेल के बारे में बताइए कि उसमें क्या-क्या नियम होते हैं। तो अपनी पसंद के कोई एक खेल के बारे में बताना है और उसमें सारा नियम बताना है। तो देखिए उत्तर लिखेंगे, तो यहाँ क्रिकेट के बारे में वर्णन कर रहे हैं। मेरी पसंद पसंदीदा खेल क्रिकेट है। इसमें दो टीमें होती हैं और दोनों टीमों में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, जिसमें पहले टॉस होता है, जो टीम टॉस जीतती है वह चुनती है कि उसे पहले बल्लेबाजी करनी है या गेंदबाजी, ठीक है। तो क्रिकेट के बारे में तो ऐसे भी लिख सकते हैं, आप सबको पता ही होगा, याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें गेंद और बल्ले का प्रयोग होता है तथा एक बाउंड्री बना दी जाती है। तो क्रिकेट का तो ढेर सारा नियम है, बहुत ज़्यादा नियम है, तो इसमें सामान्य नियम लिखना है जो कैसे होता है, ठीक है।
अब आगे देखिए किताब में क्या लिखा हुआ, अंततः वह दिन आ गया जिस दिन सोनू के विद्यालय में बाल मेला का आयोजन होने वाला था। बाल मेले का आयोजन, बच्चे बहुत पहले से ही तैयारी कर रहे थे। सुबह से ही सारे बच्चे मैदान में थे। कुछ बच्चे लंबी कूद लगा रहे थे, कुछ दौड़ लगा रहे थे, तो कुछ बच्चे फुटबॉल खेल रहे थे। तभी फुटबॉल खेलने वाले कुछ बच्चे खेलते खेलते आपस में झगड़ पड़े, क्योंकि फुटबॉल में कई, आ, कई लोग रहते हैं ना, कई बच्चे रहते हैं खेलते हुए। तो जैसे बैडमिंटन है तो दो ही को है तो लड़ाई झगड़ा नहीं होता है, लूडो है तो चार ही को, लेकिन फुटबॉल में ज़्यादा रहते हैं ना बच्चे, तो आपस में झगड़ गए। तभी एक अध्यापक वहाँ पहुँच गया। उन्होंने झगड़ा बंद करवाया और बच्चों को समझाया कि हर खेल के कुछ नियम होते हैं, तो उस नियम को ना सभी को पालन करना चाहिए, ठीक है। तो लड़ाई झगड़ा होगा ही नहीं, हमें खेल भावना के साथ कोई खेल खेलना चाहिए। खेल भावना के साथ, खेल भावना मतलब ऐसा नहीं है कि किसी को फुटबॉल खेल रहे तो ढकेल दिए या फिर ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए। तो खेल के कुछ नियम होते हैं, उस नियमों का पालन करना चाहिए। किसी भी खेल में टीम के सभी सदस्यों का आपसी सहयोग व तालमेल बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। सभी को आपस में बात कर लेना चाहिए कि, कि कौन क्या-क्या काम करेगा, समझे। जैसे क्रिकेट खेलना है तो आपस में बात कर लेना चाहिए कि कौन बॉलिंग करेगा, कितनी ओवर करेगा, ठीक है ना, कौन बैटिंग करेगा, कौन पहले जाएगा, ये सब पहले ही निर्णय कर लेना चाहिए ताकि बाद में झगड़ा नहीं हो। अब देखिए क्वेश्चन ऐसा पूछा जा रहा है, तो चलिए आपको बताते हैं। आगे बोला जा रहा है, अनुमान लगाइए कि यह झगड़ा क्यों हुआ होगा। जो फुटबॉल खेलने वाले खिलाड़ी है ना, बच्चे आपस में झगड़ा कर लिए थे ना, तो आपको बताना है क्या अनुमान लगाना है, अनुमान कि यह झगड़ा क्यों हुआ होगा। तो मेरे ख्याल से ना ये झगड़ा आ, क्या हुआ होगा, कोई खिलाड़ी खेल के नियम का पालन नहीं किया होगा तो उसके कारण हुआ होगा। जैसे क्रिकेट खेलता है तो कोई बोलता है कि आउट नहीं हुए हैं, नहीं हुए हैं, ठीक है, आउट हो जाता है, रन आउट, ठीक है, तो दिक्कत हो जाता है। तो उत्तर लिखेंगे, मेरे अनुमान से यह झगड़ा किसी खिलाड़ी के कोई नियम न मानने के कारण हुआ होगा। कोई खिलाड़ी नियम को नहीं मान रहा होगा कि ऐसे है वैसे है, तो झगड़ा हो गया।
नाइन में बोला जा रहा है, क्या खेलते वक्त आपका किसी से झगड़ा हुआ है? तो हाँ, खेलते वक्त आपका किसी से झगड़ा हुआ ही होगा, तो ये तो नॉर्मल सी बात है। हाँ, तो उत्तर लिखेंगे हाँ, खेलते वक्त मेरा, ये नहीं लिखेंगे मेरा किसी खिलाड़ी से झगड़ा हुआ है। अक्सर खेलते वक्त किसी किस बात को लेकर झगड़ा होता है? तो देखिए कोई कोई खिलाड़ी होते हैं ना, वो खेल के नियमों का पालन नहीं करते, उल्लंघन कर देते हैं, ठीक है। जैसे कोई क्रिकेट खेल रहा है तो आउट हो गया, ठीक है, या रन लेते वक्त आउट हो गया, ठीक है, तो उस वक्त बोलता है कि नहीं हम आउट नहीं हुए हैं। तो उत्तर लिखेंगे, अक्सर खेलते वक्त मेरा झगड़ा किसी खिलाड़ी से खेल के नियमों के, खेल के नियमों के उल्लंघन पर होता है, खेल के नियमों के उल्लंघन पर होता है।
इलेवन, खेल में झगड़ा ना हो इसके लिए हमें क्या क्या करना चाहिए? तो देखिए उत्तर लिखेंगे, खेल में झगड़ा ना हो इसके लिए हमें एक अंपायर को रखना चाहिए और सभी खिलाड़ियों को उसका बात मानना चाहिए। तो एक अंपायर रख देंगे तो अंपायर जो बोलेगा, ठीक है, वही करेंगे दोनों टीमों के खिलाड़ी, ठीक है, इससे क्या होगा, झगड़ा नहीं होगा। आगे दिया हुआ है, आपने कई बच्चों को खेलते हुए देखा होगा, तो हाँ देखे हैं। क्या ऐसा हुआ है कि कुछ खेल केवल लड़कियां ही खेलती हैं, उन्हें लड़के नहीं खेलते हैं, और कुछ खेल केवल लड़के खेलते हैं, उन्हें लड़कियां नहीं खेलती हैं? तो ऐसा तो देखे हैं, तो ऐसा हुआ है कि हाँ कुछ खेल केवल लड़के खेलते हैं और कुछ खेल केवल लड़कियां खेलती हैं, ठीक है। तो क्या बोला जा रहा है, नीचे की तालिका में लिखिए ऐसे खेल जिन्हें केवल लड़कियां खेलती हैं, तो तीन खेल के नाम लिख दीजिएगा। ऐसे खेल जिन्हें केवल लड़के खेलते हैं, तो तीन खेल का नाम। ऐसे खेल जिन्हें दोनों खेलते हैं, तो बस तीन गो का नाम लिखना है जो दोनों खेलते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं। ये उत्तर लिखेंगे, जिन्हें केवल लड़कियां खेलती हैं उसमें गोली ऊपर फेंक कर, है ना, गोली ऊपर फेंक कर लपकना, ये ज़्यादातर ना अधिकतर समय लड़कियां खेलती है। मिट्टी के चूल्हा बर्तन से खाना बनाना, ये लड़कियां खेलती है। गुड्डा गुड़िया का खेल, तो ये अधिकतर है ना लड़कियां ही खेलती है, इसलिए इसमें लिख दिए हैं। ऐसे खेल जिन्हें केवल लड़के खेलते हैं, तो अब के समय में ना ऐसा कोई खेल नहीं है जिन्हें केवल लड़के खेलते हैं, लड़कियां भी खेलती हैं, तो ऐसा कोई खेल नहीं है। जैसे पहले कबड्डी लड़के खेलते थे, तो अब लड़कियां भी खेलती हैं। आ, और कोई ऐसा खेल ही नहीं है जिन्हें केवल लड़के खेलते हैं। तो पहले अगर आज से बीस साल पहले पूछा जाता तो उसमें हो सकता था, इसमें कुश्ती हो सकता था, कबड्डी हो सकता था, लेकिन अब नहीं, अब सभी खेल लड़के और लड़कियां दोनों खेलती हैं। ऐसे खेल जिन्हें दोनों खेलते हैं, तो पकड़म पकड़ाई, पोसम पा, बैडमिंटन, क्रिकेट, ठीक है ना, ये सब सब हो जाएगा। ट्वेल्व देखिए, क्या लड़कों के लिए अलग और लड़कियों के लिए अलग खेल होने चाहिए, कारण भी बताइए। तो नहीं, ऐसा कोई खेल नहीं, नहीं होना चाहिए कि इसे केवल लड़के खेलेंगे और उस खेल को केवल लड़कियां खेलेंगी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उत्तर लिखेंगे नहीं, लड़कों के लिए अलग और लड़कियों के लिए अलग खेल नहीं होना चाहिए, क्योंकि लड़का और लड़की दोनों एक समान है, इसलिए दोनों में कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। जब लड़का लड़की समान ही है तो भेदभाव क्यों कि ये लड़के खेलेंगे ये खेल और ये खेल लड़कियां खेलेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। थर्टीन है, क्या सभी खेलों को लड़के और लड़कियां दोनों खेल सकते हैं, अपने विचार लिखिए। तो हाँ, ऐसा कोई खेल नहीं है जिसे लड़कियां नहीं खेल सकती है, सिर्फ लड़के खेल सकते हैं। तो तो लिखेंगे हाँ, सभी खेलों को लड़के और लड़कियां दोनों खेल सकते हैं, लेकिन उनके टीमें अलग अलग होनी चाहिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आ, क्रिकेट खेल रहे हैं तो एक लड़का का टीम है, एक लड़की का टीम है, दोनों के एक दूसरे से खिला दिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उनकी टीमें क्या होनी चाहिए, अलग अलग होनी चाहिए। किसी किसी खेल में ही युगल के रूप में लड़का लड़की होने चाहिए।
कोई कोई खेल में होता है ना, लड़का लड़की दोनों होते हैं और उस टीम में भी लड़का लड़की होते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ लड़का रहेंगे एक तरफ और सिर्फ एक तरफ लड़की रहेंगे, तो ऐसा नहीं। तो जैसे युगल बैडमिंटन, इसमें क्या होता है ना, एक तरफ दो, एक तरफ लड़का, ठीक है, और इसमें एक लड़की, एक लड़की एक लड़का, और इस तरफ भी क्या एक लड़का एक लड़की, ठीक है। तो इस तरह से युगल, इसको बोलते हैं युगल, ठीक है। इस प्रकार से पूरा चैप्टर समाप्त होता है। Thanks for watching.